Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं set notation for set representation. तो सेट को प्रेजेंट रिप्रेजेंट करने के लिए हम कौन कौन से सेट नोटेशन का इस्तेमाल करते हैं वो इसमें हम डिस्कस करेंगे। सेट नोटेशन का मतलब क्या है, पहले हमें ये पता होना चाहिए कि वो डिफरेंट सिंबल जिनका हम इस्तेमाल करते हैं जब हम एक सेट के साथ काम करते हैं, मतलब सेट के सेट को हम सॉल्व कर रहे हैं, तो जो सिंपलेस्ट सेट नोटेशन है वो रिप्रेजेंट करती है वो element of a set in the curly brackets. ठीक है कि भाई हम जब एक सेट को, मैंने बताया था हम सेट को किस में रिप्रेजेंट करते हैं, कर्ली ब्रैकेट्स में रिप्रेजेंट करते हैं। एग्जाम्पल आपको दिख रहा होगा ए इक्वल टू, ठीक है, तो ये, ये जो ए है सेट, ठीक है, और इस सेट में चार एलिमेंट है ए बी सी डी, और ये किस में रिप्रेजेंट हम कर रहे हैं, कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर हम इन्हें रिप्रेजेंट करते हैं। और जो सेट के जो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, जो सेट है वो कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट होता है, और जो उसके एलिमेंट्स हैं और वो किससे डिनोट किए जाते हैं, स्मॉल लेटर से। अब आते हैं set notation for set representation, कौन किस किस का हम इस्तेमाल करते हैं। मेनली हम आप यूनिवर्सल सेट के लिए देख सकते हैं म्यू, ठीक है, म्यू का इस्तेमाल करते हैं और यू का भी करते हैं हम। नल सेट के लिए फाई का, complement of A A dash, ठीक है, सब सेट के लिए सिंबल और बिलोंग्स टू के लिए डिफरेंट डिफरेंट सिंबल हम यूज़ करते हैं। तो यूनिवर्सल सेट क्या होता है, हम मैं आपको बता भी चुकी हूँ। यूनिवर्सल सेट क्या होता है, जिसके अंदर सारे एलिमेंट जितने भी सेट हैं वो इंक्लूड होते हैं, वो हमारा क्या कहलाता है, यूनिवर्सल सेट कहलाता है। अब जैसे एग्जांपल लिया है, ए, एक सेट ए है कॉन्सोनेंट का और सेट बी है आ, कुछ कॉन्सोनेंट का, ठीक है। और यूनिवर्सल सेट क्या रिप्रेजेंट करेगा, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट को। तो आ, कुछ कॉन्सोनेंट ए में है, कुछ कॉन्सोनेंट बी में है, ठीक है। और जब हम इन दोनों को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, ये यूनिवर्सल सेट बन जाएगा। या हम ये लिख सकते हैं ए में वोवल है और बी में सारे कॉन्सोनेंट है, तो जब हम इनको पूरा कंबाइन कर देंगे तो ये हमारी यूनिवर्सल सेट बन जाएगा, ठीक है। इसको करेक्ट कर लेना, आई थिंक ये गलत है example. Consonant set A of लिख लेना, if there is a set A of vowels कर लेना, ठीक है, सेट बी को कॉन्सोनेंट कर लेना, और फिर जो इनका मिलेगा, ठीक है, जब इन्हें मिलाएंगे यूनिवर्सल सेट बनाएंगे तो वो इंग्लिश अल्फ़ाबेट को रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर हुआ। फिर नेक्स्ट आता है हमारा फाई, जो नल सेट को डिनोट करता है, जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता है, ठीक है, क्लियर हुआ। नेक्स्ट है कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट जो ए डैश डिनोट करता है, तो कॉम्प्लीमेंट सेट में यहाँ पे कि जो एक्सेप्ट होता है एलिमेंट ऑफ ए, मतलब जो ए को छोड़ के दूसरे में आता है वो हमारा कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए डैश कहलाता है। जैसे एक ए डैश का मतलब क्या है, इक्वल टू हम जब यूनिवर्सल में से जो हमारा सेट ए है वो माइनस कर देते हैं। जैसे एग्जांपल है सेट ए में फोर और फाइव है, ठीक है, सेट ए में क्या है हमारा, सेट में ए में है हमारे one two three four five, ठीक है, थ्री फोर फाइव, एक मिनट रुकना, वन आ रहा है इसमें, सिक्स सेवन एट नाइन, थोड़ा हाइड हो गया है ये। तो म्यू में हमारा one two three four five six है, ठीक है, यहाँ पे आ रहा है one six seven eight nine. तो इसका मतलब है हमारा जो सेट ए है, इसमें आप लोग लिख लेना, ये हाइड हो गया है इमेज के पीछे। सेट ए में है हमारा टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, सेट ए के अंदर है हमारा टू थ्री फोर फाइव, तो ये यहाँ हाइड हो गया टू थ्री फोर फाइव और म्यू में हमारा यूनिवर्सल सेट में है वन टू टेन हमारी काउंटिंग। तो कॉम्प्लीमेंट क्या बनेगा? ए के अलावा जो है ए में है टू थ्री फोर फाइव तो टू थ्री फोर फाइव को हम हटा देंगे, बाकी जो बचेंगे वो हमारे कॉम्प्लीमेंट में आ जाएँगे, ठीक है? फिर सबसेट सबसेट डिनोट करता है कि एक के एलिमेंट जो है दूसरे में जो है आ रहे हैं। जैसे ए का यहाँ हमें एग्जाम्पल दे रखा है ए सेट है A B C D B में B C D E B C D sorry ठीक है? तो बी जो है वो ए का क्या है? सबसेट तो ये सिंबल जो है वो क्या डिनोट करता है? सबसेट को डिनोट करता है, ठीक है? कि जो ए है वो सबसेट है किसका? बी का, क्योंकि बी के सारे एलिमेंट जो किसमें आ रहे हैं? ए में आ रहे हैं। लास्ट है हमारा बिलोंग्स टू बिलोंग्स टू मतलब कि ये पर्टिकुलर एलिमेंट जो है इससे बिलोंग करता है, ठीक है? ये सिंबल हमारा किसके लिए यूज़ करता है? एक सेकेंड तो ये हमारा सिंबल जो है बिलोंग्स टू को डिनोट करता है। अगर सेट ए हमारा लिखा है ए बी सी इसका मतलब क्या है कि जो एलिमेंट है सेट ए के, वो ए से बिलोंग करते हैं। हम बोले A belongs to small A belongs to मतलब set A B belongs to A C belongs to A और जो डी है वो उससे बिलोंग नहीं करता है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? ये वाला सिंबल नॉट बिलोंग्स टू ठीक है? कौन सा करेंगे? नॉट बिलोंग्स टू तो ये इसका मतलब क्या होता है? Not belongs to the set clear हुआ? तो ये थे हमारे सेट ऑपरेशंस नेक्स्ट वीडियो हम डिस्कस करेंगे। Set notation for set operation अभी हमने क्या डिस्कस करा है? Set notation for set representation ये कौन सा सेट रिप्रेजेंट कर रहा है? यूनिवर्सल सेट है नल सेट है कॉम्प्लीमेंट है सबसेट है बिलोंग्स टू है, ठीक है? आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it share and subscribe my channel thank you.